Shri home remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि जन्मदिन वाले दिन आप लोगों को भूल कर भी क्या-क्या कार्य नहीं करने चाहिए। जन्मदिन हर इंसान की जिंदगी में एक ऐसा खास दिन होता है जिसे लोग धूमधाम से मनाते हैं। जन्मदिन का जश्न मनाना एक ट्रेंड की तरह सदियों से चला आ रहा है। बच्चे के जन्म होने के साथ ही इस दिन के जश्न की शुरुआत हो जाती है और हर साल तय तारीख वाले दिन आप लोग खुशियां मनाते हैं। हर कोई इसे अपने अपने तरीके से मनाता है, लेकिन क्या ये सिर्फ एक खुशी का मौका होता है? जी नहीं। जन्मदिन का जश्न मनाने के लिए कई ज्योतिष तथ्य भी हैं जिसे आपको बिल्कुल भी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। आइए आज हम आप लोगों को बताते हैं कि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जन्मदिन में आप लोगों को क्या-क्या कार्य नहीं करने चाहिए। ज्योतिष शास्त्रों के अनुसार जन्मदिन से व्यक्ति के साल भर की कुंडली बनती है। इस दिन को अच्छे से मनाना पूरे साल अच्छे से गुजरता है, ऐसा मान्यता है, मगर ऐसा नहीं होता। यह सब आपके कर्मों पे भी होता है कि आप लोग अपने कर्म कैसे कर रहे हैं और खासकर जन्मदिन वाले दिन आप लोग अगर कुछ अच्छे कर्म करते हैं तो आपको पूर्ण फलों की प्राप्ति अवश्य ही होती है। जैसे कि अगर हम बात करें धर्म, अगर हम अपने हिंदू धर्म के अनुसार धार्मिक ग्रंथों को माने तो उसके अनुसार बताया गया है कि जन्मदिन वाले दिन किसी भी साधु या निर्धन व्यक्ति का अपमान नहीं करना चाहिए। यदि कोई गरीब भी आपके दरवाजे पर पैसा या खाना मांगने आए तो उसे मना नहीं करना चाहिए। जन्मदिन पर किसी से भी लड़ाई झगड़ा नहीं करें। इसके विपरीत अगर किसी से झगड़ा होता भी है तो उससे प्रेम से बात करें। जन्मदिन पर किसी से झगड़ा करने से पूरा साल वाद विवाद में रह सकता है। जन्मदिन पर कभी भी गर्म पानी से स्नान नहीं करना चाहिए। पानी में गंगा जल मिलाकर स्नान करने से लाभ प्राप्त होता है। कहा जाता है कि जन्मदिन के दिन मांस मदिरा का सेवन अगर आप करते हैं तो उससे शनिदेव बहुत ज्यादा रुष्ट हो जाते हैं। जन्मदिन के दिन एक बात का हमेशा ख्याल रखें कि उस दिन माता पिता और बुजुर्गों का आशीर्वाद जरूर लें। इससे आप लोगों को पूर्ण फल की प्राप्ति अवश्य ही होगी। अगर हम बात करें जन्मदिन वाले दिन तो इस दिन आप लोगों को बाल और नाखून बिल्कुल भी नहीं कटवाने चाहिए, क्योंकि ज्योतिष के अनुसार ऐसा करने से आप लोगों की उम्र भी कम हो सकती है। आपको इस दिन किसी जानवर की हत्या भी नहीं करनी चाहिए, ना ही घर में मांसाहारी भोजन पकाना चाहिए। जन्मदिन पर गरीबों को खाना खिलाना चाहिए और साथ ही दान पुण्य का काम करें। भूखों का पेट भरना बहुत ही ज्यादा पुण्य कार्य में आता है। पश्चिमी सभ्यता के अनुसार लोग मोमबत्ती लगाकर उसे फूंक से बुझाया करते हैं, लेकिन हिंदू मान्यता में आग को देवता का रूप माना जाता है, तो उसे कोशिश करें कि फूंक मारकर मोमबत्ती ना बुझाएं।
इस दिन किसी भी प्रकार की लड़ाई और वाद विवाद से तो दूर ही रहें, साथ ही किसी भी प्रकार का गुस्सा या आक्रोश नहीं करें, शांति बनाए रखें। इस दिन लोगों का काफी आदर सत्कार करें ताकि लोगों के मन में आपके प्रति किसी भी प्रकार की बुरी भावना या खटास ना आए और किसी की भी हाय आप लोग ना लीजिए अपने जन्मदिन वाले दिन। अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो हमारा channel Shri home remedies subscribe कीजिए। धन्यवाद।